देख रहे हैं सांज टीबी और आज के कारेक्रम खबर पर नजर की सकड़ी में हम बात करेंगे देश के कई राज्यों में मीट बैन को लेकर चल रही स्यासत और उस मुद्दे पर आपको बता दें कि जैन धर्म के तेहारों की बज़ा से मीट की खरीद प्रोक पर 36 बड़ पंजाब और हर्याणा के कई राज्यों में बैन लग चुका था मुबई की दो नगर पालिकाओं ने गुजरात के एहमदाबाद और नरज्यस्थानक में तेहारों के चलते पहले ही म 36 गड़ सरका ने मास की खरीद प्रोक पर 9 दिनों के लिए बैन लगाया था जैन समदाय में प्रियूशन पर्प के गिनेश चतरती को देखते हुए परदेश में 18 स्तंबर तक जानवों को काटने और मास वेचने की खरीदने को लेकर बैन लगाया हुआ था मुबई में मचली खरीदने की सलादे डाली आए इससे जुड़ी देखते हैं एक रिपोर्ट बन मर जाती है इसलिए हमने कोई बद सामिल नहीं है उन्होंने कोट में समक्स के सपस्टिकंड दिया कि उसका आसे था कि बद नहीं होना चाहिए इस बैन का बिपक्स नहीं सत्ताधारी बीजेपी के सियोगी सिवसेना ने बिरोध किया है कोट में सरकार ने बैन के पीछे तरक पर सवालों का सामना करना पड़ा जजों ने कहा कि बैस विकर्ण के मद्य नजर हमें अपने नजरिये में बदलाब लाना चाहिए अपने कदम को सही ठहराते हुए सरकार ने कहा सुप्रीम कोड में इस फैंसले में कहा गया है कि हम समदाय विशेश की भावनाव का समा परियूशन के दुरान मीट पर 1994 से शुरू हुआ बैन और आज में तक कांगरिस करकार थी अधिकारियों ने बताया कि दस साल के बाद भी बैन को बढ़ा कर चार दिन कर दिया गया था लेकिन असल में कभी लागू नहीं किया गया गुरुवार को जब बैन पहले मीट में लागू किया गया तो कई दुनान ने खुली थी लेकिन सरकारी बुच्चडखाने बंद रहे बूर रिपोर्ट सांज टीवी बहीं बीबैन का मामला मुबई से चला था और पंजाब हर्याना देश के उत्री हिस्से तक पहुंच गया मीट बैन को लेकर यहां पर प्रतिव हाउस बंद रहे और मीट की विक्री बजारी रही आए देखते हैं इससे जुड़ी एक रिपोर्ट बहीं पंजाब के लुदिहाना में लोगों की धार्मिक भावनाव को देखते हुई ये फैंसला लिया गया है कि इस दिन धारा 144 रागू रहेगी इसके लिए तहत मीट अ रेडियों और बुच्चड खाने बंद रहेंगे किल रखने के लिए कहा गया होटल रस्टरा और डबों पर भी मीट अंडे पकाने और सेवन पर मनाई रहेगी हर्याना परदे सरकार ने गच 26 अगस्त को इस संबंद में एक अपील की थी लेकिन गुसुप करवार को के रा में महावीर भगवान सेवा संस्थान के पधान राकीस जैन ने कहा कि जैन पर पर दसकों से मीट पर प्रतिवन लगता आ रहा है इस पर मामले में बेवजह तूल देकर राजनीती को हो रही है लुध्याना में केवल एक दिन के प्रतिवन की मां की ये थी और परशासन ने इसे मान लिया है भाजपा की महराष्टर सरकार आज कल मेचली, मुरगा और बकरे के मास को लेकर और गुजरा सरकार गौमास को लेकर काफी मुश्केलों में है जैन संदा में अशाण ब्रत और मुबई में चार दिनों के लिए भाजपा की और से मीट की विक्री पर प्रति मुस्लिम जो बादशार रहे हैं, चाहे मुस्लिम उलामा हैं, सब का ये मानना है कि हमें गाय का गोश्ट नहीं खाना चाहिए, बीफ नहीं खाना चाहिए, और क्योंकि हमारे जो दूसरे साथी हैं इस देश में, अगर जजबात को ठिस लगती है, उनकी फिलिंग्स हर्ट होत है कि जो गाय जो दूद देने वाले जानवर हैं, उनको ना काटा जाए. Is now Mr. Modi going to decide as to what I eat, what I wear, where I sleep, whom I meet, when do I open my mouth? If this is not fascism, then what else is it? And it is high time that progressive, nationalist and secular forces come together in order to save this country from the spectre of dictatorship which has now come to haunt it. एंट गुर्म स्टाल कोई प्रेंट मेद करन् आपका टेट ही आपकारण कोते है लेकी पहुष्टमेते हैं जो सहब रचताना से इन एकाम इचताव भ larva रहा नहींशताates ने कि crunchy भी निषया कोई भी कोई फैसे की सबस्क्ति बडूंनलों काई अलाल हुए हम इस अकि रहा हम जिल झालगों कारव हाओ ज सबस्क्रेद सब्सक्रां की बात कर दो एकाद है कोई झाली आखिए तो कुछा से अभी सरकार ने गवर्मेंट ने खास तोर पर बीफ बीफ का नाम लेकर बीफ हमेशा जो भैस का जो गोश्ट होता है उसको बीफ कहा जाता है ना कि गाय के गोश्ट को बीफ कहते हैं अभी पाबंदी जो है वो गाय के मीट पर लगी है ना कि किसी और चीज़ पर है तो मैं समझता हूं कि पहले तो उनको इस बात को क्लियर करना चाहिए कि जो बीफ में और गाय में क्या फर्क है पहली बात तो गाय का गोश्ट हमारे हैं इंदुस्तान में आम तोर पर बहुत कम जगाओं पर होगा जो खाया जाता है आम तोर पर मुसलमान इसको खाता नहीं है मगर पिर भी अगर इसी बात है तो मैं यह कहना चाहता हूं कि यह दूसरे रोग का गाय को प्रतीय दूसरें लोग उसको गाय को प्रतीयां क्वाद् से जोड़के देखते हैं तो मैं समझता हा कि अगर उनकी आष्ता है उसके साथ तो हमें वो काम नहीं करना चाहिए, हम हरे पर बहुत सारे विकल्ब है, हम लोग और बहुत सारे चीज़े खा सकते हैं, तो हमें इस बात का भी ख्याल करना चाहिए बही मोदी सरकार ने जिस तरह जनता की आवाज को लेकर की टिपणी के अनुसार 1857 पोन बैपसाइट पर बैन करने के आदेश दिये हैं, जिसके बाद बरतमान में देश के कई राज्यों में कुछ देन के लिए मीट बैन लगाया गया था, और अब सवाल उठने लगे हैं कि क प्रिया सरकार आगे भी ऐसे ही फिर्मान जारी करती रहेगी, अच्छ दिन का नारा देने बाली निरेंदर मोदी सरकार ने जब पहली बार लोकतंतर के मंदिर में कदम रखा तो संसत की चोखट को सर जुका कर प्रणाम किया था, लोकतंतर यानि जनता के लिए और जनता के जिवासा के लेखत चेतनभरत ने लिखा कि बहुत सी मुस्किलों के बाद हासिल हुई अजादी इतनी असान से गवानी पड़ी है, उनका अवान के लिए ट्यूटर पर कर लोगों ने समर्थन भी हासिल हुआ, कुछ लोग बीते कुछ महीनों में सरकार की ओर से लगाएग खाने और देखने की आजादी इतना ध्यान है, मशहूर अभिनेतरी सोनम कमूर ने भात में ब्यापत अस्यान सिलता पर सवाल उठाया और उन्हेंने ट्वीटर कर कई लोगों